तो इसके पहले वाले वीडियो में हम बताए थे कि रसायनिक समीकरण किस प्रकार से बनाया जाता है, तो उसमें बेसिक चीज़ों के बारे में बात हुआ था। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो पहले उस वीडियो को देख लें, यकीन मानिए आपको थोड़ा सा भी समझने में कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जल के साथ किस प्रकार से अभिक्रिया होगा, जल के साथ अभिक्रिया है ना, यानी रिएक्शन विथ वाटर। तो इसमें आप लोग इस बात को समझ ले पहले कि वाटर यानी जल, वाटर यानी जल समझना नहीं है तो आप लोग को पहले से पता होगा। इसका फॉर्मूला क्या होता है, H two O, H two O. ठीक, तो जल के साथ किस प्रकार से अभिक्रिया होता है, यौगिक के साथ में या फिर धातुओं के साथ में, इसको हम लोग को समझना है। तो देखिए सबसे पहले इसमें ध्यान में रखिएगा कि एच टू ओ में दो आयन होते हैं। एच टू ओ में कितने आयन होते हैं, दो आयन होते हैं, एक H plus होता है और दूसरा OH माइनस होता है। ठीक है, आ गई बात समझ में। एच टू ओ में दो आयन होता है, एक H plus होता है और दूसरा OH माइनस होता है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने इसका बात किया था, इसका जिक्र किया था कि H का संयोजकता क्या होगा, OH का संयोजकता क्या होगा, या और भी बहुत सारे तत्वों के बारे में, आयन के बारे में, यौगिक किस प्रकार से, किस प्रकार से बनेगा उसके बारे में बात किया गया था। तो इस सब कंसेप्ट को रखना है, उसके बाद इसको आसानी से हम लोग को समझ लेना है। तो H के बाहरी कक्ष में एक इलेक्ट्रॉन थे, याद है ना, तो इसलिए इसका संयोजकता एक है, OH का संयोजकता भी क्या है, एक है। अब देखिए जैसे एक क्वेश्चन आपसे पूछ दिया गया कि सोडियम को जब आप जल में डालते हो, सोडियम को जब जल में डालते हो तो किस प्रकार से अभिक्रिया होगा, या मैग्नीशियम को इसके अंदर जब डालते हैं तो कैसा इक्वेशन बनाएगा, ये किस प्रकार से अभिक्रिया करेगा, या फिर मान लो कि कैल्शियम को यदि आप डाल देते हो जल में तो किस प्रकार से यह अभिक्रिया करेगा, है ना, या फिर इसके अंदर मान लो एल्युमिनियम को डाल दे तो क्या होगा, एल्युमिनियम को डाल दे तो क्या होगा। ये बहुत लंबा वीडियो नहीं होगा, बहुत छोटा वीडियो होगा, लेकिन जो भी होगा सब इंपॉर्टेंट होगा, है ना। तो यहाँ सबसे पहले आप लोग ध्यान में रखें कि सोडियम जो है या मैग्नीशियम या कैल्शियम या एल्युमिनियम, ये सारे के सारे जो है धातु है, सब क्या है, धातु है। और धातु जो है धन आयन होते हैं। धातु क्या होते हैं, धनायन होते हैं। धातु क्या होते हैं, धन आयन होते हैं। और जो धन आयन होते हैं वह इस यौगिक में से पहले धन आयन को हटाएंगे, और धन आयन को जब हटा देंगे तो जो बचेगा उसके साथ अभिक्रिया करेंगे। पहला काम क्या है, धन आयन को हटाना। अब खुद से सोचो ना, आपको कोई इन्वाइट किया, आपने कहीं गया, तो अभी का जो माहौल चल रहा है कि कुर्सी के पीछे खड़ा होकर के फिर वो वहां से कोई हटेगा तब आप बैठेंगे तो खाएंगे, नियम तो ये है ना, वही यहाँ कंडीशन है कि जब तक हटाएगा नहीं तब तक अभिक्रिया होगा नहीं। तो चलिए इसमें हम लोग ये जान लेंगे कि H को कौन-कौन नहीं हटाएगा, ठीक है, H को कौन-कौन नहीं हटाएगा, तो इसको जानकारी रखना है आप सबको। जैसे कि यहाँ Cu है, है ना, Ag है, है ना, Cu है, Ag है, Pt है, है ना, Au है। ये जो तत्व है H को नहीं हटाएंगे, है ना, ये जो तत्व है H को, चलिए देखिए, ये जो तत्व है H को नहीं हटाएंगे, ठीक है। और इसके अतिरिक्त यदि कोई धातु आता है तो वे सब H को हटा सकता है, है ना, क्योंकि अन्य जो धातु है इसको छोड़कर वह H से अधिक क्रियाशील है, उसको हटा सकता है, लेकिन ये कम क्रियाशील है इसलिए ये नहीं हटा सकते। यदि मान लो आपको इसे भी प्रश्न दे दिया जाए C U plus H two O, C U plus H two O, तो देखो क्या होगा, इसको हम लोग सीखेंगे। तो सोडियम जो है यहाँ से तो धन आयन को हटाएगा, ये तो इसमें नहीं है ना, सोडियम धन आयन को हटाएगा। जब धन आयन को हटा देगा यानी यहाँ से H plus को हटा देगा तो यहाँ क्या बचेगा, OH बचेगा ना। अब Na का जो अभिक्रिया है किसके साथ होगा, OH के साथ होगा। Na का संयोजकता एक होता है, OH का भी एक होता है, क्रॉस कीजिए क्या बनाएगा ये, NaOH बनाएगा, NaOH बनाएगा। सेम कंडीशन यहाँ भी लागू होने वाला है। Mg इससे, इसमें से H को हटा देगा, OH से अभिक्रिया करेगा तो यहाँ बनाएगा MgOH का होल ट्वाइज। इसे हमने इसको लिख दिया MgOH का होल ट्वाइज, कैसे लिख दिया, OH का एक होता है संयोजकता, इससे पहले वाले वीडियो में बात किया गया था, और Mg का दो होता है, ठीक है, आ गई बात समझ में। तो इस प्रकार से यौगिक बनेगा और इसमें साथ में ही ध्यान रखना है कि इसके साथ में ही यहां से बाहर निकाला किसको गया था, H को। जब H को बाहर निकाला गया है, H अकेला पड़ गया ना बेचारा, H अकेला पड़ गया तो यह तात्विक रूप में रहेगा, तात्विक अणु के रूप में H2। वैसे ही यहाँ भी क्या होगा, H2 होगा। H2 क्यों हो जा रहा है, क्योंकि यह H जो है तात्विक अणु है, है ना। अब इसे कैल्शियम को यदि इसमें डालते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा, फार्मूला तो CaOH का होल ट्वाइस होगा, अब प्लस यहाँ क्या हो जाएगा, H2 हो जाएगा। घबराना नहीं है, आप पहले वाले वीडियो को यदि देख ले, लिए हैं तो आपको तो समस्या नहीं है, यदि आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको एक बार आप जरूर देख लें। हम बोले थे ना स्टार्टिंग में कि यदि आप उस वीडियो को देख लिए होंगे तो आपको थोड़ा सा भी कहीं से भी कुछ प्रॉब्लम होने वाला नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं। या देखिए एल्युमिनियम को इसमें डालो, जल में एल्युमिनियम को डालो, जल में जब हम एल्युमिनियम को डालते हैं, एल्युमिनियम H को हटा देता है, OH से अभिक्रिया कर लेता है, तो OH से करता है तो क्या बना देता है, AlOH का होल थ्राइज, क्योंकि एल्युमिनियम का संयोजकता तीन है, और प्लस में क्या हो जाएगा, H2 हो जाएगा, प्लस में क्या हो जाएगा, H2 हो जाएगा। लेकिन ये जितने हमने इक्वेशन बनाया इस सब में एक कंडीशन है ना कि सबने H plus को हटाया, सबने H plus को हटाया है, तब जाकर के OH से अभिक्रिया किया है, ठीक है। अब यहां Cu H plus को हटा देगा, यहां तो हमने बता रखा है ना कि Cu, Ag, Pt, Au यह H plus को नहीं हटा पाता है, और नहीं हटाने के कारण यह इक्वेशन संभव नहीं है, यानी यह क्या हो जाएगा, नो रिएक्शन, नो रिएक्शन। क्यों नहीं? क्योंकि Cu कम क्रियाशील है, H को नहीं हटा सकता, इसके पास उतना पावर नहीं है कि यह इसको हटा सके, है ना, इसके पास पावर नहीं है। अगर Ag के साथ आपसे कह दिया जाए कि H, Ag plus H two क्या बनाएगा, कुछ नहीं बनाएगा, कुछ नहीं बनाएगा, ठीक है। चलिए और भी इसमें हम लोग को बात जानना है। अभी तो ये बहुत सिंपल सिंपल बात है, इससे भी अधिक हम लोग को पढ़ना है ना, पढ़ेंगे तभी तो कुछ करेंगे, है ना, पढ़ेंगे तभी ना कुछ करेंगे। अगर बिन पढ़े कुछ कर लिया जाता तो बताओ हमको इतना मेहनत करने की क्या आवश्यकता था, है ना। चलिए अभी आपको सिखाए कि धातु के साथ कैसे व्यवहार होगा जल का, धातुओं के साथ कैसा व्यवहार होगा जल का, कैसे अभिक्रिया होगा। अब आपको सीखना है आयनिक यौगिक के साथ। आयनिक यौगिक याद है ना कि जिस यौगिक में धातु उपस्थित हो, NaCl sodium जो कि धातु है, मैग्नीशियम सल्फेट मैग्नीशियम धातु है, है कि नहीं, एल्युमिनियम क्लोराइड एल्युमिनियम धातु है, और भी एक लिख देते हैं जिंक सल्फाइड, जिंक धातु है। और इस सब का अभिक्रिया जो है किसके साथ होने वाला है, H2O के साथ में। सबका अभिक्रिया किसके साथ होने वाला है, H2O यानी जल के साथ में अभिक्रिया होने वाला है।
कमाल हो गया आज तो, कंप्लीट इक्वेशन जल के साथ, है ना, मजा आ गया। ये देखिए इसमें अब दो भाग कौन कौन से होंगे, Na और Cl। आयनिक यौगिक की खास विशेषताएं होती है कि यह आयनों में टूट जाता है, अलग अलग हो जाएगा, धन आयन अलग हो जाएगा, ऋण आयन अलग हो जाएगा। Na अलग हो गया, Cl अलग हो गया, जैसे ही आप इसको इस जल में डालेंगे। अब यह दो भाग में टूटेगा, इसमें से भी दो भाग होंगे, एक H और एक OH। यहाँ लिखे तो हैं हम, एक H और एक OH। वही चीज यहाँ भी होने वाला है, यह भी आयनिक यौगिक है, इसमें भी दो आयन होंगे, एक Mg होगा, एक SO4 होगा। H2O है तो वही पिछली वाली जो बातें हैं, पिछली बात है H और OH। यहाँ जो आयन होने वाला है Al और Cl, यहाँ होगा Zn और S। टोटल इक्वेशन जल के साथ, है ना, किसके साथ, जल के साथ। अब यहाँ आप बताओ Na जो है धन आयन है ना, तो इसमें का ऋण आयन के साथ अभिक्रिया करेगा। ऋण आयन जल में कौन सा होता है, OH। तो NaOH के साथ क्या बनाता है, NaOH बनाता है, NaOH बनाता है। फिर इसके बाद प्लस हो जाएगा ना, अब यहाँ H प्लस में मिलेगा ना OH, तो Na के साथ आ गया। अब यहाँ क्या मिलेगा, H मिलेगा, और वह H किसके साथ जाने वाला है, Cl के साथ जाने वाला है, क्योंकि यहाँ Cl माइनस में है, Cl ऋण आयन है। अब HCl के साथ क्या बनाएगा, HCl बनाएगा। HCl के साथ में क्या बनाएगा, HCl बनाएगा। ऐसा कैसे हो गया, सब में संयोजकता का कमाल है। सब में Na का संयोजकता एक, OH का एक, NaOH, H का भी एक संयोजकता होता है, Cl का भी एक, HCl। इसके नीचे देखते हैं, थोड़ा सा अलग संयोजकता वाला है ये। Mg अलग हो गया, SO4 अलग हो गया। Mg इसमें का, इसमें का Mg धन आयन है, SO4 क्या है, ऋण आयन है, यानी ये प्लस वाला है, ये माइनस वाला है। इसमें भी दो भाग होंगे, एक H होगा प्लस वाला और इसमें OH होगा माइनस वाला। इसमें का प्लस वाला माइनस वाले के साथ। Mg का संयोजकता दो होता है, OH का संयोजकता एक होता है। अब यह क्या बनाएगा, MgOH का होल ट्वाइस बना देगा, MgOH का होल ट्वाइस बना देगा, क्योंकि Mg का संयोजकता तो दो होता है और प्लस में एच एस ओ फोर के साथ क्या बनाएगा? H two S O four बनाएगा, H two S O four बनाएगा। एस ओ फोर का संयोजकता दो होता है, एच का एक होता है। आगे क्या होने वाला है? तो अब एल्युमिनियम क्लोराइड की अभिक्रिया जल के साथ होने वाला है और एल्युमिनियम का संयोजकता तीन होता है, इसलिए यह बनाएगा ए एल ओ एच का होल थ्राइज और प्लस में एच सी एल, है ना। आगे यहां देखें, ये बनाएगा जेड एन ओ एच का होल ट्वाइज और प्लस में H two S, H two S कैसे हो गया? तो जेड एन धन आयन है तो ओ एच के साथ जेड एन ओ एच का होल ट्वाइज, एस ऋण आयन है एच के साथ एच टू एस, है कि नहीं? यदि आप इतना सीख गए हैं तो और एक स्टेप आगे बढ़ने की आवश्यकता है। उसके बाद कंप्लीट इक्वेशन हम लोग सीख लेंगे, किसका? जल का, है ना, किसका? जल का। देखिए इसके बाद क्या होगा। अभी तक हमने यह बात बताया था कि जल में दो आयन होते हैं, एक H plus और OH माइनस, और यह टूट जाएगा। कब टूटेगा यह भी बताए थे, जब इसमें आप धातु को डालेंगे तब टूटेगा, या फिर आयनिक यौगिक को डालेंगे तब टूटेगा। लेकिन यदि आप इसमें सहसंयोजी यौगिक को डालते हैं तब तो ये टूटेगा ही नहीं, ये टूटेगा ही नहीं, क्योंकि सहसंयोजी यौगिक में टूटने का लक्षण नहीं है। ये आयन में टूटेगा ही नहीं, आयन से तो बना ही नहीं है तो टूटेगा कैसे? यदि आप खुद सोचो कि एन एच थ्री है और इसको हम जल में डाल दिए तो एन एच थ्री टूट जाएगा? नहीं टूटेगा ना। कार्बन डाइऑक्साइड है, इसको आप जल में डाल दिए तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या टूट जाएगा? नहीं टूटेगा। क्यों नहीं टूटेगा? क्योंकि यह आयन का बना ही नहीं है। इसे पहचान लेना है तो एकदम सिंपल तरीका, इसमें धातु है क्या कोई? इसमें कोई धातु दिखा? इसमें कोई दिख गया हो तो बताओ। जब धातु कोई है ही नहीं तो नहीं दिखेगा ना। और जब कोई धातु नहीं है तो सहसंयोजी यौगिक है, और सहसंयोजी यौगिक टूटेगा नहीं। जब नहीं टूटेगा भाई, अब जल कहता है कोई बात नहीं, आप नहीं टूटोगे तो आके जुट जाओ।
बहुत सिंपल साधारण व्यवहार वाला यौगिक है जल, जो टूटता है कहता है हम भी टूट रहे हैं, कहता है आप नहीं टूटोगे तो ठीक है कोई नहीं, हम भी नहीं टूटेंगे। इसको आपस में जोड़ लेता है। ये देखो H है दो गो, H दो गो, ये तो और आसान है। S यहाँ एक ही है, S एक ही है, O यहाँ है दो, यहाँ है एक, तो O कितना हो गया तीन, यानी H two S O three. N यहाँ है एक, N एक, H है तीन अदू पांच, H हो गया पांच, ऑक्सीजन एक ही है तो ऑक्सीजन एक ही है। अब इस कंपाउंड को हम तो ऐसे भी लिख सकते हैं ना, N H four O H ammonium hydroxide, बात तो वही है, N एक है, N एक है, H है पांच, यहाँ H है चार एक पांच, O एक है तो O एक है। इसको क्या करेंगे, ये भी तो सहसंयोजी यौगिक है ना, इसको भी जोड़ देंगे, एकदम बिंदास होकर के जोड़ो। H है दो, H दो, C एक है तो C एक है, ऑक्सीजन दो है यहाँ एक है, ऑक्सीजन तीन हो गया। कहाँ कोई प्रॉब्लम हो रहा है इक्वेशन बनाने में? प्रॉब्लम उसी को होता है ना जो समझ नहीं पाता है, है ना। चलिए, तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या सीखे, जल के साथ कंप्लीट रिएक्शन सीखे, है ना। इसके बाद भी इक्वेशन यदि आप सीखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, इसके बाद भी दूसरा इक्वेशन लेकर के हम आएंगे और फिर बिल्कुल बिंदास तरीके से आपको समझा करके जाएंगे, ठीक है। धन्यवाद।